अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं हिना और आप देख रहे हैं Hki Kitchen. तो आज हम बनाएंगे Muharram में बनने वाला खिचड़ा, जिसे कि haleem भी कहा जाता है और इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है ना, बनाना तो बेहद ही ज़्यादा आसान है। बस आपको करना यह है कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा वॉच करना है, तो ही समझ में आएगा, क्योंकि कुछ सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक के साथ आज की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो कीजिए और बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है और ईजी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो खिचड़ा बनाने के लिए सबसे मेन काम हमें सबसे पहले करना होता है वो है अनियन को फ्राई करना, मतलब कि बिरिस्ता बनाना, जो कि खिचड़े की जान होता है। तो इसे बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। हाफ के जी प्याज लिया था मैंने, स्लाइसेस में कट करके इसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। साथ ही में कुछ फ्रेश हरे धनिया के पत्ते और पुदीने के पत्तों को वॉश करके कट करके साइड में रख देना है। इसे फ्रिज में हम रख देंगे। साथ में लेमन भी मैंने कट करके रखा है, तो इसे फ्रिज में रखेंगे तो क्रिस्पी रहेगी प्याज देर तक। अब यहाँ पर हमें गोश्त को बॉईल करना होगा। तो मैंने दो किलो गोश्त लिया है, बकरे का गोश्त है ये, और इसे मैंने वॉश कर लिया था, कुकर में ऐड कर दिया। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून भर के धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। और साथ ही में मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को कट करके ऐड कर दिया है और एक गिलास पानी डाल देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि गोश्त का भी पानी रिलीज़ होगा, इसी में पक जाएगा। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे सब चीज़ों को मिक्स करके, और दो से तीन सीटी आने तक हम इसे कुक करेंगे, पकाएंगे, बॉईल कर लेंगे। देखिए ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। अब यहाँ पर गोश्त को मैंने बॉईल कर लिया है और ये सॉफ्ट गल चुका है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, इसी तरीके का हमें चाहिए। इसे मैं निकालूंगी। अब यहाँ पर ना ओवरनाइट मैंने गेहूं को भिगो कर रखा था। सात सौ पचास ग्राम गेहूं है, मतलब कि एक किलो से पाव किलो कम है, पौना किलो जिसे कहा जाता है। एक मुट्ठी मैंने राइस इसमें डालकर ओवरनाइट भिगो कर रखा था। ये जो गेहूँ होता है ना खिचड़े का, कोई भी किराना शॉप में इजीली मिल जाएगा। इसे बॉईल करना होगा तो थोड़ा सा हाफ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर हम ऐड कर देंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। और दो ग्लास के करीब, मतलब कि गेहूँ डीप होने तक पानी हमें डालना है और मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को। और गेहूँ बॉईल करते वक्त ख़ास बात का ये ख्याल रखा जाता है कि ये नीचे लगता है, तो हाई फ्लेम पर कभी भी इसे बॉईल नहीं किया जाता है। लो टू मीडियम फ्लेम पर पेशेंस रख के इसे बॉईल करेंगे हम। दो से तीन सीटी लेंगे इसे, फिर फ्लेम को हम लो कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे बॉईल करना होगा। तो मैंने गैस के ऊपर इसे रख दिया है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा है दाल। तो मिक्स दाल मैंने यहाँ पर चार सौ ग्राम लिया है। तो ये जो दाल है ना, जितने भी, जैसे कि मैंने मिक्स दाल यूज़ किया है, आप लोगों अलग अलग दाल ले रहे हैं तो जितने भी दाल है सबकी लिस्ट मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर चेक कर सकते हैं या तो कमेंट बॉक्स भी चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि माश की दाल होती है, तुअर की दाल, मसूर की दाल और हरी छिलके वाली दाल, ये सब दालें इसमें पड़ती हैं। आप चाहे तो चौले भी डाल सकते हैं इसमें। ये सब दालें मैंने भिगो कर रखा था दो घंटा पहले, या आधा घंटे में भी भीग जाती है। तो इसका पानी निकाल कर कुकर में मैंने डाल दिया है। भिगोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दालों को। इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर फिर से हाफ टी स्पून के करीब, थोड़ा सा नमक डालेंगे। हर चीज़ में नमक पड़ रहा है तो सोच समझ कर ही नमक डालना है, थोड़ा थोड़ा। दो ग्लास पानी हम इसमें डाल देंगे, मतलब कि दाल डीप होने तक पानी डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को और दाल को बॉईल होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, कुछ एक से दो सीटी में ये हो जाएगी क्योंकि हमने इसे भिगो कर रखा था। तो कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। स्टार्टिंग में एक सीटी लेंगे, एक सीटी के बाद फ्लेम को लो कर देंगे। लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक हम इसे कुक करेंगे। तो इसे भी मैं रख दूँगी। देखिए एक साइड मेरे जो गेहूँ है वो बॉईल हो रहे हैं और दूसरे साइड दाल, तो इसे होने देते हैं साइड में। अब यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख रहे हो दाल बॉईल हो चुकी है और ये बॉईल होने के बाद इकट्ठा होती है। इसे हमें मैश नहीं करना है या घोटना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि खिचड़े में अक्खी दाल का ही यूज़ होता है। तो इस तरीके की हुई है। आप चाहे तो पानी डालकर इसे लूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक हमें गोश्त भी बनाना है ना, तो ये जम जाएगी, इकट्ठा हो जाएगी। इसके लिए एक गिलास भर के पानी डाल दीजिएगा और इसे लूज़ कर लीजिएगा स्पून की हेल्प से। तो देखिए पानी डालकर मैंने लूज़ कर लिया है इसे इस तरीके से। अब यहाँ पर जो गेहूँ रखा था दूसरे गैस पर वो भी बॉईल हो चुका है। इसकी सीटी मतलब निकल गई थी तो कुकर का ढक्कन मैंने खोल दिया और आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल भी इसमें मौजूद नहीं है और बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुका है। इकट्ठा होता है इसी तरीके से। अगर हाई फ्लेम पर आप रखोगे तो जल जाएगा, इसके लिए पेशेंस रखकर इसे बॉईल किया जाता है। तो इसे एक प्लेट में मैंने निकाल दिया था, इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। ये ठंडा हो चुका है। इस अब एक ट्रिक यहाँ पर लगानी पड़ती है, क्योंकि इसे घोटा जाता है और वो बहुत मेहनत का काम होता है, तो ये हम नहीं करेंगे। मिक्सी का जार लेंगे, थोड़ा थोड़ा गेहूँ ऐड करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे और एक एक बारी इसे घुमाएंगे, ज़्यादा भी नहीं इसे पीस लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने दरदरा पीसा है। इसी तरीके से हमें पानी डालकर इसे पीसना है और एक बड़े से बर्तन में हम निकाल देंगे। एंड में हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे लूज़ कर लेंगे जैसे दाल को किया था, क्योंकि ये भी जम जाता है। तो पानी डाल देंगे दो ग्लास और इसे मैं लूज़ कर लूँगी। अब गोश्त बनाने की बारी आती है, मतलब कि फाइनली खिचड़ा। तो यहाँ पे बड़ा सा बर्तन लिया है, इसमें एक कप मैंने ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही गर्म होता है फ्लेम को लो कर देंगे। चार से पाँच मैंने तेज़पत्ता डाल दिया है। अब तेज़पत्ता जैसे ही थोड़ा सा गर्म होता है तो इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने चॉप करके मतलब स्लाइसेस में कट कर दिया था और डाल दिया है। इसे भून लेंगे थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कलर आने तक या गोल्डन कलर आने तक मैं इसे भून लूँगी प्याज को। तो ये हो चुकी है, देखिए इसी तरीके के हमें चाहिए। अब कुछ इंग्रेडिएंट्स डालना इसमें बाकी है, तो सबसे पहले हम डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, चार टेबलस्पून डालेंगे। अगर उसी के साथ यहाँ पर स्पाइसेस के लिए दो टेबलस्पून हरी मिर्च का पेस्ट मैंने डाल दिया है। मिक्स करते हुए भून लेंगे ये सब चीज़ों को, क्योंकि अदरक लहसुन का जो फ्लेवर होता है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। कुछ ड्राई मसाले लिए, जैसे कि दो टेबलस्पून मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, उसी के साथ वन टीस्पून हल्दी पाउडर और यहाँ पर गरम मसाला पाउडर मैंने लिया है जो कि घर का कुटा हुआ है वन टेबल स्पून, और दो टेबल स्पून भर के मैंने धनिया पाउडर लिया है। इतने ही इंग्रेडिएंट्स मतलब ड्राई मसाले काफ़ी है जो कि घर में अवेलेबल होते हैं, तो ये डाल देंगे हम इसमें। और इसमें जो खिचड़ा होता है ना, इसमें खड़े गरम मसाले नहीं डाले जाते क्योंकि मुंह में आते हैं ना वो तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो मिक्स कर लेंगे गरम मसाला पाउडर जैसे कि मैंने यूज़ किया है। इसे भून लेंगे हम, थोड़ा सा पानी हम डाल देंगे, आधा कप के करीब पानी, क्योंकि मसाला नीचे लग जाता है, तो इसके लिए थोड़ा सा पानी डालकर मैंने भून लिया है। और पाँच मिनट मैंने इसे भूनना है, तो इसमें से ऑयल रिलीज़ हो रहा है, मतलब कि मसाला बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। अब इस स्टेज पर आने के बाद जो हमने बॉईल किया है ना गोश्त, वो इसमें डाल देंगे और मैंने डाल दिया है जैसे आप लोग देख रहे हो, और मिक्स कर लेंगे इसे भी हम। गोश्त को मसालों के साथ भूनना है पाँच मिनट तक, तो टेस्ट आता है गोश्त में भी।
तो गोश्त भून चुका है हमारा। इस स्टेज पर आने के बाद हम थोड़े से हरे धनिए के पत्ते और पुदीने के पत्ते इसमें डाल देंगे, थोड़े थोड़े डालना है और मिक्स कर देंगे। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। जो हमने कट करके रखा है वो सारा नहीं डालना है, वो गार्निशिंग के लिए रखा है हमने। अब गोश्त भूनने के बाद इसमें दाल हम डाल देंगे जो कि हमने बॉईल करके रखा है, साथ ही में गेहूं को भी डाल देंगे। और बहुत ही मज़े का यहाँ पे खिचड़ा बन के रेडी हो रहा है, जो कि खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है। मिक्स कर ले, कुछ इंग्रेडिएंट्स डालना बाकी है तो वीडियो को छोड़ करना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप मैं बता रही हूँ, तो इसी तरीके से आप फॉलो करोगे तो परफेक्ट यहाँ पे खिचड़ा बनेगा, बिल्कुल भी फेल नहीं होगा। सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे तरी जो है, जैसे कि ऑयल कितना ज़्यादा ऊपर आया है ना, तो ये बिल्कुल गायब हो जाएगा खिचड़ा बनने के बाद, क्योंकि दाल जो है ना पूरी तरीके से सोख लेता है ऑयल को, तो ये बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा। अभी तो दिख रहा है। मिक्स कर लेंगे और कुछ देर तक बॉईल आने तक इसे हम पकाएंगे। अब नमक मैंने टेस्ट किया इस स्टेज पर आने के बाद, तो थोड़ा सा कम लग रहा था मुझे, वन टीस्पून मैंने ऐड कर दिया है। आप भी इसी तरीके से टेस्ट करना है एंड में और फिर ही डालना है, तो परफेक्ट यहाँ पे टेस्ट आएगा। नमक भी बराबर एडजस्ट हो जाएगा, क्योंकि सब चीज़ों में हमने नमक डाला है, दाल में भी और गोश्त में भी डाला था ना। तो मिक्स कर लेंगे और इसे बॉईल आने के लिए हम छोड़ देंगे। अब पाँच मिनट तक मैंने इसे पकाया। आप देख सकते हो इसमें जो ऑयल था वो पूरी तरीके से गायब हो चुका है और इसमें बॉईल भी आ चुका है, पक चुका है खिचड़ा बहुत ही अच्छे से। इसे मैं डिश आउट कर रही हूँ। तो बहुत ही मज़े का यहाँ पे खिचड़ा बन के रेडी हो चुका है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना और इसे निकालने का तरीका मैं बताती हूँ। तो इसी तरीके से निकाला जाता है। एक प्लेट में निकालना है, ऊपर से कुछ फ्रेश हरे धनिया के पत्ते डालेंगे, पुदीने के पत्ते डालेंगे, इसी तरीके का दिया जाता है। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। गार्निश करेंगे खिचड़े को, ऊपर से बिरिस्ता जो है फ्राई अनियन वो डालेंगे और साथ ही में लेमन डालना है। तो बहुत ही मज़े का यहाँ पे माउथ वाटरिंग रेसिपी बनके रेडी हो जाती है, जो कि मुहर्रम स्पेशल खिचड़ा है। तो मुहर्रम में इसे ज़रूर ट्राई करना। I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी आप लोगों को। वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई और आसान से रेसिपी के साथ। तब तक दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।